आज की इस कहानी का नाम है बंदर का मजाक। एक बार एक शेर जंगल के रास्ते से जा रहा था। रास्ते के बीच में एक बड़ा सा गड्ढा था। शेर को पता नहीं चला और वह गड्ढे में गिर गया। गड्ढे के पास वाले पेड़ पर एक बंदर बैठा था। बंदर बहुत शैतान था। उसने शेर को गड्ढे में गिरते हुए देख लिया। उसने शेर का मजाक बनाते हुए कहा, क्यों शेर, तू तो बड़ा राजा बना फिरता है, अब आ गई ना के ठिकाने। ऐसा कहकर वह जोर जोर से हंसने लगा। उसके पास वाले पेड़ों पर दूसरे और बंदर बैठे हुए थे। बंदर की इस बात को सुनकर दूसरे बंदर भी हंसने लगे। बंदरों की इस हरकत पर शेर को बहुत गुस्सा आया, लेकिन वो कर भी क्या सकता था, क्योंकि पेड़ पर चढ़ना तो उसे आता ही नहीं था। लेकिन तभी शेर का मजाक बनाने वाला बंदर जिस डाल पर बैठा था वह अचानक से टूट गई। वह बंदर भी उसी गड्ढे में जा गिरा। गिरते ही बंदर को समझ आ चुका था कि अब उसका क्या हाल होने वाला है, लेकिन अब सब कुछ उसके काबू से बाहर हो चुका था। उसने क्रोधित शेर से बचने के लिए अपना तेज दिमाग दौड़ाया और बोला, माँ कसम, मैं अपनी इस हरकत पर बहुत शर्मिंदा हूँ और माफ़ी मांगने के लिए ही पेड़ से कूदा हूँ। आज की यह कहानी आपको कैसी लगी, कमेंट में हमें ज़रूर बताएं।